बिहार में विधान सभा चुनाव से पहले दोस्ती तूटने और नए रिष्टे बनने का सिलसला शुरू हो चुका है। ख़बरों के मुताबिक, जीतनराम माझी की घर वापसी को लेकर जेडियू की तरप से पिछले कई महीनों से कवायद हो रही है। JDU चाहती है कि माजी की पाटी हमका पूरी तरह से JDU में विलय हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं होने की सूरत में माजी की पाटी के साथ कुछ सीटों पर समझोते का फॉर्मिल तय किया जा रहा है। फिलहाल अभी यह तय नहीं हो पाया है कि जीतन राम माजी की पाटी JDU से हाथ मिलाएगी या नहीं। आपको बता दें कि एंडिय से अलग होने और 2014 लोग सभा चुनाव में करारी हार के बाद नीतीश कुमार ने C.M. पत्से इस्तीफा देकर जीतन राम माजी को बिहार का मुख्यमंत्री बनाया था। उस वक्त यह माना जा रहा था कि मुख्यमंत्री के रूप में जीतन राम माजी के नाम की पेशकश कर नीतीश कुमार ने पिछड़े वर को खुद से जोडने की कोशिश की थी। लिकिन 20 फरवरी 2015 को नीतीश कुमार से नराज जीतन राम मान जी ने मुख्यमंत्री पत्से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद में जेडी उचोड उन्होंने हिंदुस्तानी आवाम मोचा के नाम से अपनी पार्टी बनाई थी. Newsdesk जयता एक फन्होंट में जyin जयता थालया मोचा है.